हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो आज हम करेंगे क्लास दो का chapter number seven, chapter name Meri kitaab, यानी माई बुक। माँ ने वीरू को एक संदेश देकर, संदेश मीन्स मैसेज, सुनेहा, अब देकर अपनी बहन के पास भेजा। मौसी ने प्यार से वीरू को अंदर बुलाया और बैठक में ले गई। बैठक मीन्स ड्राइंग रूम। बैठक में कदम रखते ही वीरू आश्चर्य से ठिठक गई। उसने सोचा, बाप रे, इतनी सारी किताबें। वहाँ नीचे से ऊपर तक किताबों से भरे खानों वाली दो लंबी दीवारें थी। वह आंखें फाड़े देखती रही। अंत में उसने साहस करके पूछा, क्या आपके पास बच्चों के लिए भी किताबें हैं? मौसी ने कहा, हाँ, जे देखो, जे वाला खाना, ये वाला। वीरू ने हैरानी से कहा, इतनी ढेर सारी किताबें, मेरे पास तो इतनी किताबें नहीं हैं। मौसी ने कहा, यदि तुम चाहो तो मैं पढ़ने के लिए तुम्हें कुछ किताबें दे सकती हूँ। तुम्हें किस तरह की किताबें सबसे अधिक पसंद है? वीरू ने धीरे से कहा, मुझे मालूम नहीं। मौसी ने एक किताब निकालकर वीरू को पकड़ाई और कहा, तुम ये किताब पढ़कर देखो। वीरू घबराकर पीछे हटी और बोली, बाप रे, ये तो बहुत मोटी है। मौसी ने सुझाव दिया, अच्छा तो फिर शायद ये वाली ठीक रहेगी। वीरू बोली, ये बहुत बड़ी है, मेरे बस्ते में नहीं आएगी। बस्ता मीन्स बैग। मौसी ने एक तीसरी किताब दिखाई और इसके बारे में क्या ख्याल है? वीरू ने किताब के पन्ने पलटे और ये फैसला लिया, इसमें पढ़ने के लिए बहुत कम है, इतनी छोटी छोटी तस्वीरें और ये किताब बहुत पतली है। सहेली ने कहा, वीरू, मुझे तो लगता है कि मैं तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती। ऐसा करना, अगली बार जब तुम आओ तो अपने साथ एक फुट्टा लेती आना। फुट्टा मीन्स स्केल। वीरू ने पूछा, फुट्टा क्यों? मौसी ने हंसकर कहा, तुम्हें जितनी मोटी किताब चाहिए तुम नाप कर ले जाना, ठीक है ना? वीरू ने माँ के भेजे हुए कागज़ को मेज़ पर रखा और भाग खड़ी हुई। तो बच्चों, आपको कैसी लगी ये कहानी? और मुझे ये भी बताओ कि आपको भी बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है। जिन जिन बच्चों को बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक बाय। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।